Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and बताना चाहूँगा आज का वीडियो बहुत ज़्यादा ऑसम होने वाला है बिकॉज आज हम देखने जा रहे हैं how to get और find the data from database in our Express application in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। I know ये बहुत ही लंबा टाइटल था बट जो भी हो मेरा कहने का सिंपल मतलब ये है कि आ, कल के वीडियो में हमने देखा कि गाइस हमारा जो डेटा है वो तो देखो कितने ऑसम तरीके से डेटाबेस में आ गया, राइट। सिंपल था बट जो भी डेटा आ गया and this is our collection, ये मेरे डॉक्यूमेंट्स है। लेकिन अब डेटाबेस में रह के तो काम नहीं है ना इसका। मैं क्या चाहूँगा, मेरा जो एपीआई है वो तो अगर कल के दिन मैं इस तरीके से एंटर हिट करूँ तो मुझे मिल जाना चाहिए यहाँ पे, लेकिन अभी मुझे नहीं मिलेगा। अगर अभी मैं इस तरीके से एंटर हिट करता हूँ तो मुझे कुछ भी नहीं मिलने वाला है, right. This site can't be reached. And उसका पीछे एक और रीज़न ये है कि मतलब एक मैसेज तो मुझे मिलना चाहिए था, वो मुझे इसलिए नहीं मिल रहा है क्योंकि मैं यहाँ पे चल के जो मेरा एक्चुअल कोड है जिसके थ्रू मेरा ये जो एप्लीकेशन रन करता है, अब अगर ये लाइव आ गया तो अब अगर मैं यहाँ पे चल के इसको रन करूँगा तो एटलीस्ट मुझे एक मैसेज आएगा कि ये है। बट नाउ दिस टाइम ना मुझे अभी मैसेज नहीं चाहिए। मुझे जब भी कोई मेरे local host colon five thousand forward slash A P I forward slash products पे हिट करेगा तो डेटाबेस में ये जो कुछ भी डेटा है जो मेरे ए पी आई, जिसको मैं ए पी आई मान रहा हूँ, वो मुझे यहाँ पे अब डिस्प्ले कराना है। अब आप सोचो ये कैसे कर सकते हो, डेटाबेस का डेटा अब आपको यहाँ पे डिस्प्ले कराना है, कैसे करोगे? बहुत ज़्यादा सिंपल है। देखो आई I mean mean, अगर आप कर चुके हो तो सिंपल है, वरना तो भाई हार्ड ही रहता है जो भी है, है कि नहीं। सो uh, मैं बताना चाहता हूँ गाइस, हमें चलना पड़ेगा हमारा ये जो ऐप डॉट जेएस फाइल है वहाँ पे। ध्यान से देखना, मैंने अभी जो थोड़ी देर पहले कहा था local host colon five thousand forward slash A P I then products, तो वो ये है, ठीक है। तो इतना तो आपको मालूम है, ये मेरा रूट है, बेसिकली मेरा पाथ है ये। तो जब हम यहाँ पे जाते तो एक फंक्शन हम कॉल, आई मीन हमने बेसिकली रूट को पास किया था प्रोडक्ट्स अंडरस्कोर रूट। तो यहाँ पे हम चलते, आप देख सकते हो अगर कोई उस पर गया तो guys get all products, else हम टेस्टिंग वाले को कर रहे थे जो भी हो। अब फाइनली पोस्टमैन अब आएगा काम में, आप सोच रहे होंगे पोस्टमैन का अभी तक कुछ हुआ भी नहीं था। तो get all products and then ये जो भी है, ठीक है, आप ध्यान से देखना, कंट्रोलर्स सारा डेटा हमारे ये देखो पता चला। अगर मैं प्रोडक्ट्स पे चलता हूँ तो मुझे ये मैसेज आता है। अब अगर मैं गेट ऑल प्रोडक्ट टेस्टिंग पे जाऊँगा, यहाँ पे प्रोडक्ट फॉरवर्ड स्लैश टेस्टिंग, तो मुझे ये वाला मैसेज आएगा जो कि है ये मेरा सेकंड वाला, राइट। बट दिस टाइम अब मुझे क्या चाहिए, मुझे ये डेटा नहीं दिखाना है, मुझे इंस्टेड ऑफ दिस डेटाबेस में जो डेटा है वो दिखाना। तो कैसे होगा गाइस, एक चीज़ याद रखना, जब भी आप बैकएंड में काम करते हो तो ऑलवेज आपका जो मॉडल है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके अंदर सारे मेथड्स है, प्रॉपर्टीज है, जिसके थ्रू आप डेटा को खेल सकते हो, उसके साथ मैनिपुलेट कर सकते हो, कर्ड ऑपरेशन एंड ऑल वो सब परफॉर्म कर सकते हो। तो बहुत ज़्यादा सिंपल है। देखिए ये क्या है, रिक्वेस्ट। रिक्वेस्ट मतलब मुझे कुछ रिक्वेस्ट करना है सर्वर से, एंड रेस्पॉन्स मतलब क्या, मतलब सर्वर मुझे उसके बदले कुछ रेस्पॉन्स देगा जो मैंने रिक्वेस्ट की, ठीक है। तो मतलब रिक्वेस्ट हमें काम आने वाला है यहाँ पे। मैं एक काम करता हूँ, जब भी कोई गेट ऑल प्रोडक्ट्स पे क्लिक करेगा, ठीक है, so we have one more awesome extension, awesome जी, ठीक है। तो ये जो रिक्वेस्ट है, रिक्वेस्ट डॉट क्वेरी, ठीक है, एक बार हम ये देख लेते हैं क्वेरी जो बेसिकली हम जो भी ऊपर डालेंगे वो रहता है। तो इसको मैं हटाता हूँ, एंटर हिट करता हूँ तो गाइस कुछ दिख नहीं रहा है। हाँ, लेकिन अब अगर मैं चलता हूँ मेरे control shift and then I console पे अब हम चलते हैं एंड तो गाइस आप देख सकते हो कि मुझे कंसोल पे कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो अब हम क्या करें, <laughs> मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, एक्चुअल में आपको यहाँ पे दिख रहा होता है, देखो मुझे कुछ नहीं मिल रहा है, एटलीस्ट इसका मतलब ये कि वहाँ तक वो डेटा जा रहा है, ठीक है। रिक्वेस्ट डॉट क्वेरी बेसिकली एक एम्प्टी स्ट्रिंग है फिलहाल के लिए, परफेक्ट, नो प्रॉब्लम। तो अब इसको मारो गोली, मैं आपको बताता हूँ। बेसिकली इतना आई मीन ये जो मैंने अभी दिखा उसका रीज़न ये था कि आपको ये पता चलना चाहिए कि जो भी है इसके अंदर जो डेटा वो मुझे मिलता है वहाँ पे, यहाँ पे आई होप आपको पता चल चुका है वो। अब मुझे वहाँ पे तो डेटाबेस का डेटा चाहिए ना, तो कैसे होगा? देखो मैंने अब आपको बताया कि जो भी काम होगा वो आपका मॉडल है। So let's get that model. हाँ, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ and product equal to guys we need to require वो forward slash I think double देना पड़ेगा। All right, and we have models, we have product, this is it. अब ये जो प्रोडक्ट है इसके अंदर बहुत सारे मेथड है, इसके अंदर बहुत सारे मेथड है गाइस, ठीक है। सो अब मैं चलता हूँ मोंगो डीबी फाइंड करके एक मेथड होगा, क्वेरी आया था थोड़ी देर के लिए, देखो यहाँ पे। तो गाइस आप देख सकते हो Mongoose मेथड जो भी हो, we have a query projection option से देखिए क्वेरी है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे चलते तो बहुत सारी चीज़ें जो हम यहाँ पे कर सकते हैं, मतलब आपको मज़ा आ जाएगा। एंड ठीक है जो भी हो, ये देखो हम फाइंड मेथड का यूज़ कर सकते हैं, बहुत औसम है। एंड सिर्फ उतना ही नहीं, अगर मैं चलता हूँ Mongoose क्वेरी, ठीक है, अगर हम यहाँ पे चलते हैं आप देख सकते हो क्वेरीज। तो गाइस आप यहाँ पे भी देख सकते हो, ये देखो model dot delete many, model dot delete one, model dot find, model dot find by I D, मतलब ये ये बहुत ही ज़्यादा औसम है, राइट। मोंगो में क्या होता है गाइस, फाइंड बाय आईडी अलग करो, डिलीट, तो ये वाला जो है ना मॉडल डॉट फाइंड, इसको अब मैं यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ। मॉडल तो मैंने गेट कर लिया है, ध्यान से देखना, कॉन्स्ट माई डेटा, आप कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे हम चलते हैं एंड वो डेटा हमें प्रॉमिस रिटर्न करता है, इसलिए अवॉइड करना जरूरी है, ठीक है, हमेशा। So product dot find and या गाइस बस इतना ही करना था और कुछ नहीं, एक कर्ली ब्रेसेस डालना है आपको। देखो कर्ली ब्रेसेस क्यों डाला आपने यहाँ पे, देखो ना क्या ही क्या है यहाँ पे, कर्ली ब्रेसेस ही तो है ये जो पार्ट है, कर्ली ब्रेसेस मतलब ऑल डेटा, सारा डेटा। डॉट फाइंड आपको, एक सेकंड बहुत छोटा है ये, डॉट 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 डे, ये देखो डॉट फाइंड है, सिंपल कलेक्शन डॉट फाइंड जो भी हो, यहाँ पे आपको पता चल रहा है कि वो जो फाइंड है आपका यहाँ पे कुछ इस तरीके से। तो आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत औसम तरीके से await model dot find and आपको सारा डॉक्यूमेंट मिल जाएगा, ठीक है, जो कि बहुत औसम है। एंड यार दिस इज इट. अब ये जो माई डेटा है आपको यहाँ पे पास करना है, आपको यहाँ पे उसको एज अ पास कर देना है डेटा।
तो बस दिस इज इट गाइस, मेरा काम हो चुका है कितनी ईजिली। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो गाइस देखिए अब थोड़ी देर पहले जो मुझे यहाँ पे ये मैसेज आ रहा था, अगर अब मैं एंटर हिट करता हूँ, बूम गाइस सी ये देखिए माई डेटा, आप देख सकते हो कि मुझे मेरा पूरा प्रोडक्ट का डेटा यहाँ पे आ चुका है। ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम। एंड सिर्फ उतना ही नहीं, ये देखिए प्रोडक्ट्स है ये। अब मैं अगर यहाँ पे सेंड करता हूँ, ये देखिए मुझे मेरा सारा डेटा आ गया। सिर्फ वो यहीं पर ही क्यों, मैं इसको सिंपली कॉपी करके यहाँ पे भी पेस्ट कर सकता हूँ एंड इसको कॉपी करके मैं यहाँ पे भी पेस्ट कर सकता हूँ। तो अगेन गाइस आप दोनों में सेम नाम रख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। तो यहाँ पे हम चलते हैं, मैं टेस्ट वाले पे चलता हूँ, टेस्टिंग पे चलूँगा तो भी मुझे वहाँ पे मेरा डेटा आ रहा है। तो ये था ना कितना ज़्यादा ऑसम कि कितनी ईजिली अब आप अपने डेटा को यहाँ पे गेट कर सकते हो। एंड सिर्फ डेटा इस तरीके से नहीं गाइस, अगर लेट से आपको नेम चाहिए होगा आईफोन या कंपनी आईफोन जो भी हो, अगर हम यहाँ पे चलते हैं इस तरीके से आईफोन कंट्रोल एस से मैं अब यहाँ पे चलता हूँ, मेरे प्रोडक्ट्स वाले में है ना वो डेटा, तो एंड हिट करता हूँ एंड बूम गाइस सी अब आप कितनी क्लियरली देख सकते हो कि मुझे मेरा डेटा यहाँ पे फिल्टर होके भी मिल रहा है। तो ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम। सो गाइस कल के वीडियो में हम और इस पर डीप एकदम डाइव करेंगे, आपको और बहुत सारी चीज़ें जो मैं बताना चाहता हूँ। बस आज इस वीडियो के लिए इतना ही, मेरे को बस इतना दिखाना था कि आप बहुत इजीली कर सकते हैं बहुत सारी आप चीज़ें कर लीजिए, like by using company name, features, आप बहुत कुछ यहाँ पे ट्राई जरूर कीजिएगा, ठीक है। सो गाइस आपको आज का वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना। एंड देखो कितना ज़्यादा ईजी था ना डेटाबेस का डेटा को सिंपली गेट करना। एंड आपका एक देखो लोकल होस्ट में तो आपने अपना एपीआई क्रिएट कर ही चुका है, राइट। बस अब हमें इसको लाइव ले जाना, लेकिन इसमें अभी भी बहुत सारी चीज़ें जो हमें ऐड करना है, like your sorting and filtration and all, ठीक है। सो गाइस मिलता हूँ मैं आपको कल के वीडियो में। प्लीज अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर दीजिएगा, Source code बिल्कुल फ्री है। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना। मिलता हूँ अगेन आपको कल के वीडियो में। Till then guys thank you so much, take care.